हेलो नमस्कार दोस्तों नया सी की चैनल में आपका फिट से बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्विक लॉंच जिसकी मदद से हम वाट्सअप को कुछ ही सेकिंड में ओपन कर सकते हैं हमे मुट्सअप को ओपन करना है तो हम क्विक लॉंच का द्वारा अपने वाट्सअप को सबसे पहले मकर सकते हैं यह फिर आप ट्रों से इंस्टाग्राम हो, किसी भी आपटलिकेशन को आप्उप सबसे फास्ट को ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना है phone की setting में आई ए यहाँ पर आपको मिल जाता है special feature उसके बाद यहाँ पर देखिए quick launch का option है आप यहाँ पर click करें उसके बाद यहाँ पर enable हो रखा है आपको इसको enable करना है ठीक है उसके बाद यहाँ पर आप तो नीची की साइट देखें तो कुछ इस तरी किसे नजर आएगा एड़ेट पर क्लिक करें यहां पर लोडिंग हो रही है यहां पर आपकी जितनी भी फॉन की अप्लिकेशन है वह यहां पर आजैएगी देखिए अप यहां पर जाएंगे तो यहां पर हमारे फॉन की सभी अप्लिकेशन को ओपन करना चाहते हैं वो यहां पर आप डाल सकते हैं आप यहां पर पांच अप्लिकेशन को यहां पर सेलेक्ट कर सकते हैं ठीक है उसके बाद यहां पर मैं आपको दूसरे फोन की मदद से आपको दिखाता हूँ यहां पर में लोक लगाना पड़ेगा लोक लगाने के बाद कैसे हम इसको सबसे फास्ट ओपन कर सकते हैं वो मैं आपको समझाता हूँ हम अपने फोन को लोक लगा लेते हैं लोक लगाने के बाद यहां पर आपको जैसे आप प्रेस करके रखेंगे तो आपकी जो भी अप्लिकेशन है वह पांच ओप्लिकेशन यहां पर सो होने लग जाएगी देखें मैं आपको यहां पर लॉक लगाता हूँ यह हमने लोक लगाया उसके बाद ओपन करेंगे तो यहाँ पर हमें फिंगर्प्रिंट देना होता है इसको आपको प्रेस करके रखना है जब आप इसे प्रेस करके रखोगे तो यहाँ पर आपकी वह पांचो अप्लिकेशन आ जाएगी उसके बाद आपको ऐसे हटाना नहीं है अगर आप हटा दोगे तो आप उस अप्लिकेशन तक नहीं पहुच पाओगे उसको आप ओपन नहीं कर पाओगे जैसे मैं दुबारा लोक लगाता हूँ लोक लगाने के बाद यहाँ पर प्रेस करके रखते हैं तो तो आप इस तरीके से ओपन कर सकते हैं यह बहुत अच्छा फीचर है आप इसका इसका इस्तेमाल करके और अपने फॉन को थोड़ा से अलग लुक में देए नहीं सकते हैं तो इस तरीके से आप इसको भी ओपन कर सकते हैं अगर आप लोगों को फीचर के बारे में पता चला होगा कैसे इसको यूस किया जाता है और कैसे हम अपनी अप्लिकेशन को सेलेक्ट कर सकते हैं और सबसे पहले ओपन कर सकते हैं अगर आप लोगों को वीडि वीडियो अप्लोड करता रहता हूं थैंक यू फोर वाचिंग दिस वीडियो